Hello students, this is video number eight of semiconductors और इसके अंदर हम एक नई सीरीज को में एंटर करने जा रहे हैं जिसका नाम है ट्रांजिस्टर। तो एक नया डिवाइस जिसको हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहला डिवाइस जो हमने डिस्कस किया था that was PN junction diode. तो मतलब पी और एन को मिला के हमने क्या बनाया, दो ही लेयर्स हमने ली थी, पी और एन, और उसको लेके जब हमने बनाया तो उसका नाम था डायोड। और जब हम इन तीन लेयर्स को, मैंने इसके बारे में पहले ही आपको बता भी दिया था कि ऐसा होने वाला है, तीन लेयर्स, चार लेयर्स, ऐसे तक हम, हम लोग मटेरियल्स बनाते हैं। तीन लेयर्स में जब हम एंटर करते हैं तो उसको बोलते हैं ट्रांजिस्टर, यानी कि पी एन पी, मतलब तीन पी और एन को यूज करके आपको तीन लेयर्स बनानी है। ऐसे समझें इसको, क्या पी और एन को यूज करके आपने तीन लेयर्स बनानी है। जैसे आपने पी एन जंक्शन बनाया था उसमें दो लेयर्स ली थी, यहाँ पे आपने तीन लेयर्स लेनी है। ऑब्वियसली तीन लेयर्स लेते टाइम आपके पास दो कंडीशन आपको सामने सामने दिखाई दे रही हैं, क्या कि आप दो पी और एक एन भी ले सकते हो और एक एन और दो पी भी ले सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे इसीलिए दो तरह के ट्रांजिस्टर्स आपको देखने को मिलते हैं, one is N P N transistor and other one is P N P transistor. ये दोनों मैंने यहाँ पे बनाए हैं, इसमें आपने ध्यान देना है क्या, एक पहला वाला क्या दिखाई दे रहा है आपको, this is N P N transistor and this is P N P transistor. अब इसको जरा अच्छे से इसकी कंस्ट्रक्शन को पहले मैंने स्ट्रक्चर लिखा है ना, पहला पार्ट इसका क्या आएगा स्ट्रक्चर, अगला पार्ट आएगा इसका वर्किंग और वो किस तरह से action क्या रहेगा इसका, उसको हम स्टडी करेंगे। लेकिन पहले इसके स्ट्रक्चर को, पहले इसकी कंस्ट्रक्शन को जरा अच्छे से अपने दिमाग में बिठा के रखते हैं कि इसके अंदर है क्या, फिर इसकी वर्किंग को हम अंडरस्टैंड करेंगे। आप पहले एक ही पे फोकस करो, एन पी एन पे मैं फोकस करता हूं। यहां पे आपको क्या दिखाई दे रहा है, जो आपकी फर्स्ट लेयर है इसका नाम हम रखते हैं एमीटर। यहां पे वो पी होगा, यहां पे वो एन होगा, ठीक है। सेकेंड लेयर होगी आपकी बेस और थर्ड लेयर होगी आपकी कलेक्टर। दो चीजों के ऊपर मैं कमेंट करने वाला हूं, एक इसकी डोपिंग लेवल्स के बारे में। डोपिंग लेवल के बारे में बात करूं तो ये हाईली डोप्ड, कौन है ये, एमीटर is highly doped. ये छोटी छोटी बातें आपने याद रखनी है, याद रखनी है ये। This is base, base is lightly doped. वो देख के नहीं बता सकते आप, ये नहीं छोटना सोचना कि वो छोटा बनाया है इसलिए आपको लाइटली डोप्ड है। छोटा बड़े से नहीं पता चलता डोपिंग कैसी है, ये याद रखने वाली बात है, ये देख के नहीं आपको पता चलेगा। एंड थर्ड वन, ये क्या है आपका कलेक्टर, इसका नाम होता है, तीन लेयर्स का नाम है emitter, base and collector. Emitter, emitter क्यों बोलते हैं उसको सब बताऊंगा मैं अभी, जब इसके action को हम अंडरस्टैंड करेंगे, इसकी वर्किंग को हम अंडरस्टैंड करेंगे। तो पहला आ गया क्या आपका emitter which is highly doped, फिर उसके बाद आ गया आपका base which is lightly doped, collector आ गया मॉडरेटली डोप्ड। मॉडरेटली वर्ड इसलिए यूज किया इन दोनों के बीच के लिए है, बीच में इसकी डोपिंग होती है, मतलब less than, less than emitter but greater than base.
मॉडरेटली डोप्ड फाइन ये मॉडरेटली डोप्ड ये आ गया। Same is the condition here यहाँ पे कोई बताने की ज़रूरत नहीं है। फिर हम मैं बात करूँगा इसके एरियाज़ के बारे में, ठीक है? इसके, इसका कितना कितना किसमें सरफेस एरिया किसका ज़्यादा रहता है, किसका कम रहता है, उसके बारे में बात करेंगे। वो आ गया आपका देखना। लार्ज बड़ा रहता है एरिया वेरी लेस थिकनेस भी आप बोल सकते हो इसको एरिया की जगह। वेरी लेस और इसका area very large very large का मतलब हो गया इससे ज़्यादा। एमीटर से इसका ज़्यादा होता है। सबसे ज़्यादा एरिया किसका? कलेक्टर का। सबसे कम किसका? बेस का। और एमीटर का इन दोनों के बीच का मतलब कलेक्टर से थोड़ा कम। कलेक्टर से थोड़ा कम। Same is the same are the conditions here ये बातें आपनी थोड़ी बेसिक इसकी कंस्ट्रक्शन के बारे में समझनी है, ठीक है? पहले ये हमें समझ आएगा तो तभी हम इसकी वर्किंग को अंडरस्टैंड कर पाएँगे। फिर इसकी आती है सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन कि इसको रिप्रेजेंट कैसे करते हैं। रिप्रेजेंट करने के लिए ज़रा समझना, मैं यहाँ बनाता हूँ, आप समझना। एक सर्कल जनरली बनाया जाता है और फिर उसके बीच में ऐसे ऐसे तीन इसकी लेयर्स हैं और तीन टर्मिनल्स हैं। टर्मिनल्स भी देख रहे हैं, एमीटर के साथ यहाँ पे हमने एक मेटेलिक कंटैक्ट बना दिया, यहाँ पे भी एक मेटेलिक कंटैक्ट बना दिया, यहाँ पे भी एक मेटेलिक कंटैक्ट बनाया। तो पहले वाले टर्मिनल को क्या बोलते हैं? एमीटर का कलेक्ट, ई ई से रिप्रेजेंट किया, ये कलेक्टर का टर्मिनल हो गया और ये बेस के लिए टर्मिनल हो गया। तीन टर्मिनल्स हैं जो अल्टीमेटली जिससे हमने कनेक्शंस बनाने हैं, तो इसलिए वो तीन टर्मिनल्स आ गए। तीन टर्मिनल्स के नाम किसके अकॉर्डिंग? जिस टर्मिनल, जिस लेयर के साथ जो टर्मिनल कनेक्टेड है वही उसका नाम है, ठीक है। तो ये तीन लेयर, ये सिंबॉलिक है, इसमें समझने की कोशिश इसमें कुछ नहीं करना, ये सिंबल है। जैसे डायोड का सिंबल आपने पढ़ा था, एक ट्राइंगल और ये इस तरह से जो ये पी रिप्रेजेंट करता है, ये एन रिप्रेजेंट करता है, इसी तरह से यहाँ पे क्या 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 रिप्रेजेंट करता है वो समझना है। इसको हम बेस बोलते हैं। पहली बात ये, ये बेस हो गया। इनमें से एक कलेक्टर है और एक एमीटर है, इनमें से एक एमीटर है और एक कलेक्टर है, इतनी बात समझ आ गई। लेकिन, लेकिन हमने जो समझना है, इसको ऐसे लिख लो, ठीक है, इसमें ये आपका कलेक्टर मान लो और ये आप इसको एमीटर मान लो, ठीक है। लेकिन आप बोलोगे एग्जैक्ट कैसे पता चलेगा सर कौन कौन सा एमीटर है और कौन सा कलेक्टर है? वो पता लगाने के लिए इनमें से एक में ना एरो होगा, इनमें से एक में एरो होगा और जिसमें एरो होगा, ध्यान देना, जिसमें एरो होगा वो आपका एमीटर होगा, ठीक है, जिसमें एरो होगा वो आपका एमीटर होगा। दूसरी बात, ये मैंने एनपीएन ट्रांजिस्टर बनाया है। एनपीएन ट्रांजिस्टर में आपको मालूम चल गया ये आपका पी है, ये आपका एन है और ये आपका एन है, है ना, देख लो एनपीएन, ये एनपीएन ट्रांजिस्टर मैंने बनाया है, ठीक है। और हमें मालूम है कि एनपीएन ट्रांजिस्टर में जो करंट फ्लो करती है ना, यहाँ पे मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स। तो इलेक्ट्रॉन्स इसमें करंट जब फ्लो करती है तो करंट जब फ्लो करेगी तो ये इस तरह से करंट, इलेक्ट्रॉन्स इस तरह से फ्लो करेंगे, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन्स का इधर की तरफ फ्लो करना मतलब क्या होता है कि करंट उल्टी डायरेक्शन में फ्लो करना, यानी कि करंट is flowing from क्या, पी टू एन। तो देखो P to N, base to emitter, तो ये करंट की डायरेक्शन है, इसलिए एन जब डायरेक्शन इस तरह से एरो बाहर की तरफ होगा, टर्मिनल की तरफ निकल रहा होगा, तो ये एनपीएन ट्रांजिस्टर का सिंबल है, ठीक है। और अगर मैं एरो उल्टा कर दूँ, अगर मैं एरो उल्टा कर दूँ, मैंने बनाई है डायग्राम्स ये, ठीक है, वो भी डायग्राम आपकी ली हुई हैं, तो आप ये समझ सकते हो इन सब चीज़ों को, ये अच्छे से अपने पास नोट करके रख लो, पहली बात ये, ठीक है। तो ये इसकी जो डायग्राम्स हैं देख लो, ये आ गया आपका किसका, ये आ गया आपका एनपीएन ट्रांजिस्टर का, देख लो, ठीक है। वो मैंने ऐसे करके बनाया था, या ऐसे बनाओ या ऐसे बनाओ, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। ये कोई मैटर नहीं करता कि आपने, मैंने इसको ऐसे बनाया था ना, मैंने इसको ऐसे बना दिया था, ऐसे बनाया था, तो आप ऐसे बनाओ या ऐसे बनाओ उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, जैसे मर्जी बना सकते हो आप। वो डिपेंड करता है कि जब सर्किट में लगाना हो तो ऐसा आपको सूट करता है या ऐसा सूट करता है, वो डिपेंड करता है। तो इस पर अभी दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है कि मैंने ऐसे क्यों बनाया और ये ऐसे क्यों है, आप जैसे मर्जी बना सकते हो, ठीक है। तो ये आ गया आपका क्या, ये किसका, ये एनपीएन ट्रांजिस्टर का, तभी मैंने उसके नीचे रखा है, तभी मैंने उसके नीचे रखा है इसको। ये एनपीएन ट्रांजिस्टर का एरो देखो बाहर की तरफ, ठीक है, रीजन भी बता दिया आपको। यहाँ पे, यहाँ पे जो मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स हैं कौन है, होल्स हैं। जब इस, जब इसको हम बाइसिंग करेंगे तो ये करंट जो फ्लो करती है वो because of holes होती है, holes are positive charge carriers. तो यहाँ पे भी कहाँ जाएगा, आप पहले इसको लिख लो, ये क्या है आपका पी, ये क्या है आपका पी, ये क्या है आपका N. Current will flow from P to N always, ये लो पी टू एन। तो इसलिए करंट की डायरेक्शन इस तरह से, एरो की डायरेक्शन, ये जो एरो की डायरेक्शन है ये करंट की डायरेक्शन बताती है एक्चुअली, ठीक है। तो आप इसको याद रख लो कि कौन सा एनपीएन ट्रांजिस्टर को कैसे बना, पहले एन, पहले ट्रांजिस्टर की सिंबल को समझो, फिर उसके बाद बताओ कि एनपीएन और पीएनपी कैसे पता चलता है, तो और एमीटर कैसे पता चलता है, एमीटर कैसे पता चलता है, एरो बना के। जिस लाइन में एरो, बेस तो सामने दिखाई दे रहा है ना, बेस तो ऐसे है, इसमें और इसमें कंफ्यूजन है हमें कि भाई कौन एमीटर है और कौन कलेक्टर है। तो जिसके ऊपर एरो होगा वो एमीटर है, जिसके ऊपर एरो नहीं होगा वो कलेक्टर है। इतनी बात हमें समझ आ गई। फिर हम दूसरी बात एक और करेंगे, क्या कि एरो की डायरेक्शन से पता चल जाता है कि एनपीएन ट्रांजिस्टर है या एनपीएन ट्रांजिस्टर का सिंबल है या पीएनपी ट्रांजिस्टर का सिंबल है। तो यहाँ तक हमारा इसकी कंस्ट्रक्शन को लेके जो जो बेसिक बातें हमने करनी थी वो हमने कर ली, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ के इसका क्या समझने की कोशिश करते हैं कि ये काम कैसे करता है और इसको हम किस तरह से यूज़ में लाते हैं। ये बहुत बड़ा टॉपिक है हमारा ट्रांजिस्टर, जिसके अंदर हमने ट्रांजिस्टर डिवाइसेस भी पढ़नी है, जिसके अंदर हमने transistor as a switch, transistor as a amplifier, transistor as a oscillator, ये सब हमारा सिलेबस में है, ये सब हमने डिटेल में पढ़ना है। तो अब हम action समझते हैं एक एक करके दोनों ट्रांजिस्टर्स का। पहले मैं डिस्कस कर रहा हूं action of NPN transistor. NPN transistor में आप ध्यान देना ज़रा किस तरह से अभी हमने समझा। आप ये अभी आपकी लेयर आपको मालूम है एनपीएन ट्रांजिस्टर है, यहाँ पे मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स कौन है, एन में इलेक्ट्रॉन्स। देखो जानबूझ के यहाँ पे दिखाने टाइम क्या बनाया हुआ है, आप बड़े अच्छे से देखो इस डायग्राम को, बड़ी नीट एंड क्लीन और एक एक चीज इस डायग्राम के अंदर बोली हुई है जो रिक्वायर्ड है। हाईएस्ट डोपिंग किसकी होती है, एमीटर की, इसलिए ज्यादा इलेक्ट्रॉन यहाँ दिखाए हैं, यहाँ कम इलेक्ट्रॉन दिखाए हैं। ये लाइटली डोप्ड है इसलिए सिर्फ दो ही होल्स दिखाए हैं, only two holes are shown, आप देख सकते हो only two holes are shown here, ठीक है, इसलिए लाइटली डोप, दो दिखाना जरूरी नहीं, तीन दिखा सकते हो आप, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें, लेकिन आपको बता रहा हूं, ये बता रहा है कि ये बहुत लाइटली डोप्ड है। तो दो जंक्शंस हमारे यहां बने, दो जंक्शंस बने जो डॉटेड से दिखाए हुए हैं, आप ध्यान देना, ये डॉटेड से दो जंक्शन दिखाए हैं, ठीक है, और ये वाला भी दिखाया है। हम जब ट्रांजिस्टर को अंडरस्टैंड करना स्टार्ट करते हैं, ठीक है, तो हम लोग क्या करते हैं, जो जो ट्रांजिस्टर आपकी वर्किंग को अंडरस्टैंडिंग हम करते हैं, उसमें हम एमीटर बेस जंक्शन को हम फॉरवर्ड बायस करते हैं। एमीटर बेस जंक्शन को हम क्योंकि दो डायोड दिखाई दे रहे हैं ना आपको, एक आपका ये यहाँ पे एक ये एनपी बन रहा है और यहाँ पे भी पीएन बन रहा है, ठीक है। तो हमने इसको फॉरवर्ड बायस करना है, किसको, एन एन इस एमीटर बेस वाले को फॉरवर्ड बायस करना है, ये हमारा एम है, ध्यान देना। अपनी बैटरीज को इस तरह से कनेक्ट करना है हमने कि इसको हम फॉरवर्ड बायस करें और इसको हम रिवर्स बायस करें, ठीक है। तो पहले फॉरवर्ड बायसिंग को देखते हैं जरा अच्छे से किस तरह से होगा फॉरवर्ड बायस। क्या मालूम है आपको फॉरवर्ड बायस के बारे में कि एन को किसके साथ कनेक्ट करना है, नेगेटिव टर्मिनल के साथ, ठीक है, और इस पी को किसके साथ कनेक्ट करना है, पॉजिटिव टर्मिनल के साथ, ये वाला, समझ आई बात। तो ये आ गया आपका इस तरह से, तो आप इसको, ये आपका बेसिकली जीरो वोल्ट है, ये ग्राउंड होता है, ये जीरो वोल्ट है, और ये आपका माइनस वी ई है, ठीक है, वी ई नाम रखा है क्योंकि एमीटर के साथ ये बैटरी कनेक्टेड है इसलिए वी ई ई, ये कलेक्टर के साथ कनेक्टेड है वी सी सी, ठीक है, ये जीरो वोल्ट और ये, ये होगा आपका वी ई ई, जितनी इसकी वोल्टेज है, मान लो अगर ये टेन वोल्ट की बैटरी लगाई है तो ये टेन वोल्ट होगा वी ई ई, मतलब ये पोटेंशियल्स की टर्म्स में मैंने इसको लिख दिया, ठीक है। और सिमिलरली यहाँ पे पोटेंशियल क्या होगा आप देख सकते हो दूसरी बैटरी को, दूसरी बैटरी को अगर मैं ध्यान से देखूं तो यहाँ पे पोटेंशियल क्या होगा, वी सी सी, ठीक है, तो वीसीसी होगा यहाँ पे। आप, अब यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है कि ये वाला जंक्शन आपने बैटरीज इस तरह से कनेक्ट की हैं दोनों, ये जानबूझ के ये बड़ी बैटरी ली जाती है, आपने ये याद रखना ये भी बात कि ये बैटरी जो है इसके कंपैरिजन में बड़ी बैटरी ली जाती है। लेकिन इस बैटरी का काम यहाँ पे क्या है कि वो कलेक्टर बेस जंक्शन को रिवर्स बायस कर रही है। आप देख सकते हो रिवर्स बायस कैसे कर रही है। This is N और एन के साथ यहाँ पे पॉजिटिव कनेक्टेड है, बस इतनी बात आप समझ जाओगे तो आपको पता चल जाएगा। ठीक है, तो एन के साथ पॉजिटिव कनेक्टेड है और ये आपका पी इसके साथ नेगेटिव कनेक्टेड है, इसलिए ये आपका ये वाला जो, ये वाला जो जंक्शन बना ये आपका रिवर्स बायस हो गया। तो ये रिवर्स बायस, ये फॉरवर्ड बायस, ये आपको इतनी बात क्लियर कट समझ आनी चाहिए। ठीक है, अब मैं एक और बात आपको बताता हूं। जब तक मैंने बैटरीज कनेक्ट नहीं की थी, जब तक बैटरीज मैंने कनेक्ट नहीं की थी तब तक क्या कंडीशन थी? जब तक मैंने बैटरीज कनेक्ट नहीं की थी तब तक क्या कंडीशन थी? तब तक दोनों डिप्लीशन लेयर लगभग बराबर होती हैं, तब तक दोनों डिप्लीशन लेयर बराबर होती हैं। लेकिन फिर एक कॉन्सेप्ट हमने सीखा था बायसिंग के दौरान कि जब आप फॉरवर्ड बायस करते हो किसी जंक्शन को तो उसकी डिप्लीशन लेयर थिनर हो जाती है, पतली हो जाती है, और जिसको रिवर्स बायस करते हो वो मोटी हो जाती है। वो इसने ब्लू शेड करके दिखाया हुआ है हमें। ठीक है, ब्लू शेडेड में जो ये ब्लू शेड दिखाया हुआ है ये हमारा यहाँ पे बता रहा है कि डिप्लीशन लेयर ये बड़ी मोटी है। ठीक है, बैटरी भी तुमने बड़ी लगा दी हुई है और यहाँ पे ये बिल्कुल पतली हो गई है क्योंकि तुमने इसको फॉरवर्ड बायस किया है। इसके फॉरवर्ड बायस होते ही आप इस, इसको देखो जरा ध्यान से, इसको फॉरवर्ड बायस होते ही ये नेगेटिव टर्मिनल ऑफ बैटरी क्या करेगा, इन, इन इलेक्ट्रॉन्स को पुश करेगा, रिपेल करेगा। जैसे ये रिपेल करेगा वो किस रीजन में जाएँगे, इजीली जाएँगे क्योंकि ये फॉरवर्ड बायस है, ये वाला जंक्शन लगभग ब्रेक हो गया हुआ है। ब्रेक कब हो जाता है आपको मालूम है, सिलिकॉन के केस में 0.7 वोल्ट के लगभग जो है वो ब्रेक हो जाएगा, जो, उम, जो उसकी वोल्टेज होगी उसको ब्रेक करेगा, जो, जो आपका पोटेंशियल बैरियर रहता है वो पोटेंशियल बैरियर तोड़ना पड़ेगा। जैसे ही पोटेंशियल बैरियर 0.7 वोल्ट पे टूटेगा, ये सारा का सारा इलेक्ट्रॉन जो यहाँ पे हमारे पास, अ, मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स के तौर पे प्रेजेंट है वो सारा का सारा अगले रीजन में जाने की कोशिश करेगा, वो सारा का सारा अगले रीजन में जाने की कोशिश करेगा। आप देख सकते हो इस डायग्राम के अंदर सब कुछ बना हुआ है, मुझे एक्चुअली कुछ लिखने की जरूरत ही नहीं है। ठीक है, तो आप देख सकते हो, मतलब मान लो अगर यहाँ पे 100 इलेक्ट्रॉन्स थे, 100 इलेक्ट्रॉन्स में से 5 इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे होल्स के साथ मिल जाएँगे। यहाँ पे तो दो ही बनाए हैं, मैं ऐसे जस्ट 5 की एग्जांपल ले रहा हूं। तो 5 इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे होल्स के साथ रिकम्बाइन कर जाएँगे, लेकिन यहाँ पे as the doping level is very less तो बाकी इलेक्ट्रॉन क्या करेंगे, बाकी इलेक्ट्रॉन देखो इतना इंटरेस्टिंग काम क्या है कि ये जो दूसरा जंक्शन है आपका, जो अब ये इलेक्ट्रॉन्स बाकी बच गए 95, ये जो दूसरे इलेक्ट्रॉन हैं, आप समझना प्लीज, ये आप किस रीजन के अंदर हो इस समय, आप पी रीजन के अंदर हो, पी रीजन के अंदर हो तो पी रीजन के अंदर इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, मिनॉरिटी चार्ज कैरियर्स होते हैं।
क्या होते हैं? माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स होते हैं। As the they are minority charge carrier आपको मालूम है जब हम रिवर्स बायस करते हैं किसी भी जंक्शन को, किसी भी डायोड को आप बोलो, ठीक है, तो डायोड को जब हम रिवर्स बायस करते हैं तो करंट जो फ्लो करती है वो किसकी वजह से करती है? माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स की वजह से, क्योंकि जो उसकी डिप्लीशन लेयर है जो आपको बहुत मोटी दिखाई दे रही है, जो आपको दिखाई दे रहा है कि यार ये तो, ये तो पोटेंशियल बैरियर है, इसने करंट को कैसे अंदर जाने दिया, इसने इलेक्ट्रॉन्स को कैसे जाने दिया। आपने तो सिखाया था कि जब पोटेंशियल बैरियर होता है तो वो तो, वो तो, वो तो इन चार्ज कैरियर्स को रोकता है। रोकता किसको है? मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स को, माइनॉरिटी को थोड़ा रोकेगा। तो माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स, क्योंकि इलेक्ट्रॉन जो यहां घुसे हैं आप पी रीजन के अंदर, वो क्या है, जो यहां पे ये, ये, ये घुसे हैं यहां पे, वो क्या है? वो, वो मिनॉरिटी चार्ज कैरियर्स हैं फॉर पी रीजन, ठीक है। तो मिनॉरिटी चार्ज कैरियर्स को तो डिप्लीशन लेयर रोक, रिवर्स बायस तो रोकता नहीं है, तो रिवर्स बायस तो उसको अंदर जाने देगा, आगे जाएगा। जैसे ही ये यहां पहुंचेगा, जैसे ही ये इलेक्ट्रॉन्स यहां पहुंचेंगे, इलेक्ट्रॉन्स यहां पहुंचेंगे, ये बैटरी का कौन सा टर्मिनल है? पॉजिटिव टर्मिनल है, वो इन इलेक्ट्रॉन्स को यहां खींच लेगा, वो इन इलेक्ट्रॉन्स को यहां खींच लेगा। अब आप करंट देखो, जो करंट की डायरेक्शंस बनाई है वो बड़ी इंटरेस्टिंग है। करंट की जो डायरेक्शंस बनाई है वो बहुत इंटरेस्टिंग है, उनको जरा अच्छे से अंडरस्टैंड करना है, क्या है वो देखना जरा ध्यान से। करंट की डायरेक्शंस को, करंट की डायरेक्शंस यहां बनाई है, उनको मैं दिखाता हूं आपको। देखो यहां पे इलेक्ट्रॉन्स आगे की तरफ बढ़े, तो इलेक्ट्रॉन्स का आगे की तरफ बढ़ना यानी कि कन्वेंशनल करंट हम किस तरफ लेते हैं, opposite to the direction of the electrons, flow of electrons. तो ये आपकी करंट की डायरेक्शन, ये आपको समझ आनी चाहिए कि ये यहां क्यों बनाई है, ठीक है। एक बात हमें ये समझ आई। फिर उसके बाद ये, ये आईबी करंट, यहां से जो, जो, जो भी इलेक्ट्रॉन मैंने आपको बोला यहां पे बहुत कम, बड़ी नैरो स्पेस है, ये नैरो स्पेस है, लेकिन कुछ इलेक्ट्रॉन बाहर मैनेज कर जाएंगे निकलना, और इसलिए वो, वो जो पांच परसेंट इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेंगे वो उसकी इलेक्ट्रॉन इस डायरेक्शन में बाहर निकल रहे हैं, इसलिए करंट की डायरेक्शन देखो क्या बनाई है। करंट की डायरेक्शंस को अच्छे से अच्छे से देखना है आपने, ठीक है। उसके बाद हम आगे बढ़े, आगे देखा हमने, फिर दोबारा इलेक्ट्रॉन यहां बाहर निकल रहे थे, लेकिन वो अल्टीमेटली यहां क्या होगा, इस तरह से शो करेगा ये, ये आ गई आपकी कौन सी करंट, कलेक्टर करंट। तो कलेक्टर करंट, ये देखो करंट की डायरेक्शंस आपको बनानी प्लीज अच्छे से आनी चाहिए। एग्जामिनर जो आपकी चीजें चेक करेगा ना यहाँ पे, उसने यही चीजें आपकी बड़ी चेक करनी है कि आपने करंट की डायरेक्शन सही बनाई या नहीं बनाई, आपने करंट की डायरेक्शन सही बनाई या नहीं बनाई, ये आपको समझ आना चाहिए। ये आपका कौन सा, आ, कौन सा ट्रांजिस्टर हमने, किसके action को हमने डिस्कस किया अभी, हमने डिस्कस किया, हमने डिस्कस किया ये action of NPN transistor. और इसी, इसी डायग्राम को मैं एक ना सिंबॉलिकली भी हम किस तरह से बना सकते हैं, इसी, इसी को शो करने के लिए आप सिंबॉलिकली देखना इसको हम कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। देखना जरा मैं बताता हूं, देखो मैं यहीं पे साइड पे बना देता हूं आपको, ठीक है।
ये आ गया आपका, मैं पहले सिंबॉलिकली मैं बता रहा हूँ आपको कैसे बनाएँगे। बेस देखो मैं कहाँ बनाऊँगा इस बार, ये बेस, फिर आपको मैंने ये समझाया था, ये ये एनपीएन ट्रांजिस्टर है, इसलिए ये बनेगा इसका एमीटर, ये बन गया आपका कलेक्टर, ये कलेक्टर, ये एमीटर। इतनी बात तो आपको बिल्कुल क्लियर कट समझ आनी चाहिए। ये थोड़ा सा हार्ड टॉपिक है ट्रांजिस्टर, इजी नहीं है ये, बिल्कुल भी इजी नहीं होता ये। इंजीनियरिंग में लोग डिटेल में इस चीज़ को बहुत और आगे तक पढ़ते हैं, लेकिन ये मैं आपको एक परसेंटेज बता देता हूँ कि बड़े कम लोगों को ये क्लैरिटी इसमें आती है, ये थोड़ी डिफिकल्ट है अंडरस्टैंड, इसलिए बड़े आराम से एक एक बात को अंडरस्टैंड करो। एटलीस्ट मुझे पहले सिंबल आ जाए समझ, मुझे ये समझ आ जाए एनपीएन ट्रांजिस्टर होता क्या है, कौन से मिनॉरिटी चार्ज कैरियर है, कौन से मिनॉरिटी चार्ज कैरियर है, इलेक्ट्रॉन आगे बढ़े, करंट की डायरेक्शन, बेसिक बेसिक बातें एटलीस्ट मुझे समझ आनी चाहिए स्टार्टिंग में, ठीक है। तो फिर हम आगे जाके फिर आहिस्ता आहिस्ता बड़ी बड़ी चीज़ों को भी अंडरस्टैंड कर पाएँगे। तो ये मैंने बना दिया। अब हमने क्या करना है आपको मालूम है, आप इधर छोटा सा ना हमने लिख लेना चाहिए साथ में ही, साथ में ही इसको साथ लिख देना चाहिए क्या कि ये आपका एक्चुअली एनपीएन ट्रांजिस्टर है तो ये एन है, ये आपका पी है और ये भी आपका एन है, ठीक है। ये मैंने साथ में लिख दिया कि एमीटर कौन है, क्योंकि हमारे को यहाँ पे दिखाना है क्या होता है, हमने यहाँ पे बाइसिंग करनी है ना अभी, तो हमने बाइसिंग करनी है तो मैं इसको क्या दिखाऊंगा, देखो यहाँ से मैं दिखा दूंगा कि यहाँ पे आपने कौन सी बैटरी लगानी है। ये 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 देखो बैटरी कैसे लगा रहा हूँ, फॉरवर्ड बायस करना चाहता हूँ तो एन को किसके साथ कनेक्ट करूँ, नेगेटिव के साथ, पी को किसके साथ कनेक्ट करूँ, पॉजिटिव के साथ। ये लो, ये डायग्राम भी आप पेपर में दिखा सकते हो। ये बनाया, फिर उसके बाद यहाँ पे ये कलेक्टर को क्या करना है आपने, रिवर्स बायस, रिवर्स बायस करना है तो ये लो बैटरी इधर बना दो, चाहे ये कोई इसने नीचे बनाई है तो हमें जरूरी थोड़ा नीचे ही बनानी है, ठीक है। तो ये, और ये बैटरी बड़ी होती है इसलिए दो सेल लगा के दिखा दी, दो सेल ही नहीं होते, सिर्फ जस्ट दिखाने का तरीका है कि भाई हमने बताया कि ये वाली बैटरी से ये वाली बैटरी बड़ी है। इस बैटरी का नाम वही सेम सेम, कोई अब मैं इसमें नहीं टाइम वेस्ट करना चाहता हूँ। ये वी ई ई, ये आपका आ गया कौन, ये आपका आ गया वी सी सी, ठीक है, सेम सेम स्टोरी, ठीक है। अब ये बनाया, फिर उसके बाद करंट्स की डायरेक्शंस, करंट्स की डायरेक्शन आपको मालूम है यहाँ पे करंट्स की डायरेक्शन कैसी होंगी, करंट्स की डायरेक्शन, इसीलिए देखो एरो, देखो अब एरो, अब आपको समझ आएगा क्या है एरो क्यों बनाया था इसको इधर, क्योंकि हमारी करंट की डायरेक्शन के साथ भी वो एरो मैच कर रहा है। ये देखो करंट की डायरेक्शन अभी मैंने समझाई यहाँ, तो ये आपका आ गया कौन सी करंट, आई ई, ये आपकी कौन सी करंट यहाँ, ये क्योंकि आपको मालूम है इलेक्ट्रॉन बाहर निकल रहे हैं, तो इलेक्ट्रॉन बाहर निकल रहे हैं तो इसका मतलब आपकी करंट की डायरेक्शन अंदर की तरफ होगी। ये आपका आई बी और यहाँ पे, और यहाँ पे आपका क्या, ये आई सी, ये हमने लिख दिया। फिर हम सिंपल एक केसीएल लगा के यहाँ पे दिखा सकते हैं कि जो हमें क्लियर कट दिखाई दे रहा है कि आई ई जो है ना वो किसके बराबर होगा, वो आई बी प्लस आई सी के बराबर होगा। जो आई ई है वो किसके बराबर होगा, आई बी प्लस आई सी के बराबर होगा।
ये देखो क्लियर कट नजर आता है यूजिंग केसीएल। यहाँ पे हमें दिखाई दे रहा है कि ये आई ई, ये इधर, ये इधर, ऐसे जा रहा है ना। तो यहाँ इस पॉइंट पे अगर हम केसीएल लगाएँ तो वी कैन सी क्या कि इसमें क्या बनता है, I E is equal to I B plus I C. ठीक है, हो गया ये। ठीक है, यहाँ से अब हम पी एन पी ट्रांजिस्टर को भी थोड़ा सा स्टडी करते हैं, बिल्कुल लगभग सेम है वो, उसमें भी कोई खास मुश्किल नहीं आएगी आपको। नेक्स्ट टॉपिक आ गया आपका action of P N P transistor. एक और बात आपको बता देता हूँ, यहाँ पे आपकी जो करंट सारी फ्लो कर रही है एनपीएन ट्रांजिस्टर में, वहाँ पे रोल कौन प्ले कर रहा है, होल्स या इलेक्ट्रॉन्स? इलेक्ट्रॉन्स। यहाँ कौन रोल प्ले करने वाला है अभी आपको पता चल जाएगा, होल्स। सारा सेम है, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी अंडरस्टैंडिंग में, देखना अभी। ठीक है, तो action ऑफ पीएनपी में यहाँ पे एक बात आपने सुननी है कि ज्यादातर सर्किट्स में यूज ज्यादा किया जाता है प्रैक्टिकली एनपीएन ट्रांजिस्टर। इसकी एक लाइन आप याद रखोगे प्लीज, क्या? Mobility of electrons is much better than the holes. That is why we always prefer NPN transistor, as the current flows in NPN transistor is because of electrons. क्योंकि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स के कारण करंट फ्लो करती है, वहाँ पे होल्स के कारण करती है। मोबिलिटी किसकी बेटर है? इलेक्ट्रॉन्स की, इसलिए हम लोग एनपीएन ट्रांजिस्टर को ज्यादा प्रेफर करते हैं over NPN PNP transistors actual में। ठीक है, तो इतनी बात आप सिंपल याद रखोगे। अब देखो ये मैंने सर्किट बना दिया किसका, this is of PNP transistor. बड़ा सिंपल है, आपको पहले समझना है, आप बैटरीज पे नजर ही मत डालो, आपको मालूम है आपने एमीटर बेस को क्या करना होता है, फॉरवर्ड बायस। एमीटर बेस को क्या करना है, फॉरवर्ड बायस। इसको फॉरवर्ड बायस करने के लिए पी को किसके साथ कनेक्ट करूँ, पॉजिटिव के साथ। क्लियर पता है आपको। इसको किसके साथ कनेक्ट करूँ, पी को नेगेटिव के साथ। इस पी को, क्योंकि ये एमीटर को क्या करना है, forward bias, emitter base junction को फॉरवर्ड बायस, इसको रिवर्स, बाकी सारा सेम है। और क्या सिर्फ दो तीन चीजें चेंज होती हैं, वो मैं आपको बता देता हूं। क्या यहां पे अब आप जब आप ये लगाओगे पॉजिटिव टर्मिनल, तो ये क्या करेगा, ये इन होल्स को रिपेल करेगा, ये इन होल्स को रिपेल करेगा। रिपेल करने के बाद यहाँ पे लाइटली डोप्ड इलेक्ट्रॉन्स के साथ रिकॉम्बिनेशन होगा, कुछ होल्स बाहर निकलेंगे। करंट्स की डायरेक्शंस देखो उल्टी हो गई, क्योंकि होल जिस डायरेक्शन में फ्लो करता है, यानी पॉजिटिव चार्ज जिस डायरेक्शन में फ्लो करता है उसी डायरेक्शन में हम करंट लेते हैं, कन्वेंशनल डायरेक्शन ऑफ करंट उसी डायरेक्शन में लेते हैं। ठीक है, तो इसमें और कुछ भी बताने वाला नहीं है, सारा बाकी सब सेम है, बाकी एक एक चीज सेम है, बाकी इसमें आपको कोई डिफिकल्टी नहीं आएगी अंडरस्टैंडिंग में। ठीक है, तो मैं इसकी वो वाली डायग्राम भी आपको बना के दिखा देता हूं, अभी वो भी डायग्राम बना के दिखा देता हूं। देखिए इसमें आ गया, सबसे पहले इसका सिंबल बनाते हैं, इसका सिंबल बनाते हैं, बेस, इसको मैं मीटर बनाना चाहता हूं, आपको मालूम है करंट की डायरेक्शन ये लेनी पड़ेगी आपको। ठीक है, जब आप प्रैक्टिस करोगे तो आपको खुद पता चल जाएगा, याद भी हो जाता है और आपको मालूम भी पता चल जाएगा कि हमने एरो ऐसा क्यों लिया। अभी दिख ही रहा है, ये देखो आई ई की डायरेक्शन पी से एन की तरफ, ये आपका एन है, ये एन है, ये पी है, ये भी पी है। इसको फॉरवर्ड बायस करना है। फॉरवर्ड बायस करने के लिए बैटरी कैसी होनी चाहिए? ये लो जी, बैटरी ऐसी होनी चाहिए, ठीक है। फिर इधर आओ, इधर भी लगाएँगे। इधर बैटरी कैसी चाहिए? रिवर्स बायस, लेकिन बैटरी थोड़ी बड़ी चाहिए, दो सेल लगा दिए। इस बैटरी का नाम वी ई ई क्योंकि एमीटर के साथ कनेक्टेड है। इस बैटरी का नाम वी वी सी सी क्योंकि कलेक्टर के साथ कनेक्टेड है। करंट्स की डायरेक्शंस ये लो, ये कौन? आई ई, ठीक है। यहाँ पे, यहाँ पे भी होल्स बाहर निकलते हैं, मालूम है आपको, दिख रहे हैं होल्स बाहर निकलते हुए, ठीक है। इसलिए यहाँ पे ये आ गया आपका आई सी, यहाँ पे भी बाहर आ रहे हैं होल्स, इसलिए होल्स की डायरेक्शन ही आपकी करंट की डायरेक्शन है, तो इसलिए ये क्या आ गया आई बी। यहाँ पे भी आपको क्लियर कट नजर आता है क्या कि I C is equal to I C is sorry I E is equal to I E is equal to I B plus I C, I B plus I C, ये हमें यहाँ से क्लियर कट पता चल जाता है। अब यहाँ पे ये आपके आगे करंट गेन्स इन ट्रांजिस्टर जो हमने अभी तक सीखा उससे हमें क्या पता चला, एक तो क्लियर कट पता चलता है कि डोपिंग लेवल कम होने के कारण जो आई बी करंट है वो बहुत कम है, आई ई करंट जो है वो सबसे ज़्यादा है, ठीक है। सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रॉन कहाँ थे बताओ? एमिटर में। एमिटर वहीं से एमिट होते हैं, that is why the name is emitter. Collector का नाम कलेक्टर क्यों है? क्योंकि उसने कलेक्ट करने हैं बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स, इसलिए उसका नाम कलेक्टर है। बेस बीच में हमने बनाया, ये आ गया। कॉमन बेस करंट गेन को जो हम रिप्रेजेंट किससे करते हैं? बीटा से। And beta is equal to क्या होता है? बीटा is equal to होता है I C upon I B, I C upon I B, ये इसको हम क्या बोलते हैं? करंट गेन बीटा से रिप्रेजेंट करते हैं। और यहाँ से हमने एक इक्वेशन हमने इधर से निकालेंगे जो हमें यूज़ करनी है आगे, वो आ गया कि I B I C is equal to क्या बन गया आपका? Beta times I B, beta times I B. ये हमारी एक इक्वेशन है जिसको हम आगे यूज़ करेंगे। अभी मैं इसको बॉक्स में बंद कर देता हूँ। फिर आगे आगे आपका सेकेंड पार्ट जो आया, सेकेंड क्या है? Second part is common, common emitter current, common emitter current gain, ठीक है। इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं किसके साथ? अल्फा के साथ, ठीक है। अब देखो इसको, यहाँ पे इसको रिप्रेजेंट करेंगे अल्फा के साथ and it is equal to I C upon I E और यहाँ से हमें क्या मिल जाता है? तो ये आ गया आपका यहाँ से I C equal to alpha I E ये नियरली इक्वल टू वन होगा क्योंकि आई सी और आई भी लगभग बराबर होते हैं, ठीक है? थोड़ा सा ये वन से कम होता है। आप नॉर्मली जब इसके न्यूमेरिकल्स करेंगे तो आप देखोगे इनकी वैल्यूज़ आप इसकी वैल्यू अगर आपको प्रिडिक्ट करनी है, मान लो कि अब बीटा की वैल्यू क्या होती होगी तो बीटा की वैल्यू नियरली ट्वेंटी टाइम्स होती है ये, ठीक है? तो ये इस तरह से ट्वेंटी आ जाएगा मतलब आपका बीटा। तो आईसी बहुत ज़्यादा होता है किससे? आईबी से। तो आईसी का ही दोनों रिलेशन है, आप इस तरह से याद रख सकते हो इसको, एक आईबी के साथ और एक आईई के साथ। अल्फ़ा और बीटा के बीच का रिलेशन फाइंड करेंगे अब हम, ठीक है? तो देखो किस तरह से करेंगे। इसमें हमने पहले यही रिलेशन यूज करते हैं जो हमने सबसे पहले लिखा था, I E is equal to I B plus I C, ठीक है? यहां से मैं आई ई की वैल्यू क्या लिख सकता हूं, आप बताओ। आई ई की वैल्यू मैं लिख सकता हूं आई सी अपॉन, देखो आई सी अपॉन, सीधा सीधा दिख गया आपको, आई सी अपॉन, खुद कर सकते हो आप ये पूरा, I C upon alpha equal to ये हो गया आई सी अपॉन बीटा और प्लस आई सी को आई सी रहने दो, इससे इसके कारण आई सी आई सी कैंसिल हो गया आपका सारा। तो अल्टीमेटली हमारा इक्वेशन क्या बनी, one one upon alpha is equal to one upon beta plus one, ठीक है। तो अल्फा और बीटा का रिलेशन क्या मिला आपको, beta is equal to beta LCM आ गया, beta upon beta plus one, beta LCM आ गया, लेकिन उल्टा इसलिए क्योंकि यहाँ पे वन अपॉन अल्फा था। तो ये आपका रिलेशन मिला किसके साथ, अल्फा और बीटा के बीच का रिलेशन मिल गया। हो सकता है आपको पूछा जाए बीटा का रिलेशन निकालो, तो आप इस तरह से लिख सकते हो उसको, ठीक है, इस तरह से लिख सकते हो। मैं यहाँ साइड पे कर देता हूँ, क्या लिखेंगे, वन अपॉन बीटा, ऐसे भी लिख सकते थे आप इसको, one upon beta is equal to one upon alpha minus one, ठीक है, माइनस वन। तो फिर आप क्या लिखोगे, आप लिखोगे, आ, मैं आपको बताता हूँ, beta is equal to LCM फिर से अल्फा आ गया, अल्फा ऊपर चला जाएगा, upon one minus alpha, one minus alpha. तो ये आपका बीटा अल्फा जो आपको चाहिए वो आपको इन दोनों रिलेशन से मिल जाएगा। जो आपको पूछा हो दोनों निकाल के आ जाओ, कुछ नहीं पूछा हो तो कोई इसमें है क्या मुश्किल। तो ये relation between alpha and beta हमने यहाँ लिख दिया, ठीक है। तो हम इसकी थोड़ा सा एक छोटा सा टॉपिक और लेता हूँ और उसके बाद क्लोज करता हूँ वीडियो को। ये टॉपिक है आपका three configurations of transistors. Three configurations of transistors की जब मैं बात करता हूँ ना, आप एक बात समझनी है आपने कि ट्रांजिस्टर को मैं as a two port device use करता हूँ। टू पोर्ट का मतलब होता है एक साइड पे इनपुट लगाना चाहता हूं, एक साइड पे आउटपुट लगाना चाहता हूं नॉर्मली, ठीक है। एक साइड पे इनपुट और एक साइड पे आउटपुट अपनी अपनी उसको एज अ यूटिलिटी डिवाइस यूज़ करने के लिए उसको इस तरह से यूज़ करता हूँ कि मैं उसका एक इनपुट पोर्ट बनाना चाहता हूँ, एक आउटपुट पोर्ट बनाना चाहता हूँ। इनपुट पोर्ट बनाने के लिए आपको दो टर्मिनल्स चाहिए होते हैं, ऐसे ही समझो मेरी बात को। इनपुट पोर्ट बनाने के लिए आपको दो दो टर्मिनल्स चाहिए, आउटपुट पोर्ट बनाने के लिए भी आपको दो टर्मिनल्स चाहिए, लेकिन टोटल टर्मिनल्स कितने हैं आपके पास? तीन। चाहिए कितने हैं आपको? चार। तो हम एक को कॉमन रखते हैं। अब कॉमन आप किसी को भी रख सकते हो। अब इस बात को ऐसे समझना, आपको बहुत डिटेल में नहीं है ये टॉपिक, ठीक है, आपको सिर्फ आइडिया होना चाहिए इस बात का, इसलिए मैंने आपको इस तरह से बताया क्या कि आपको टोटल टर्मिनल्स कितने चाहिए, दो टर्मिनल्स चाहिए इनपुट के लिए, दो टर्मिनल्स चाहिए आउटपुट के लिए, टोटल टर्मिनल्स चार, लेकिन हैं कितने? एमीटर, बेस और कलेक्टर, तीन है। तो इसलिए हम एक को कॉमन कर सकते हैं और कॉमन आप तीनों में से किसी को भी कर सकते हो। बहुत डिटेल है इसकी कि common emitter, common base, common collector, इसलिए तीन कॉन्फ़िगरेशंस आपकी आ गई, that is common base, common emitter. मैं आपको बना के दिखा देता हूँ, थोड़ा सा आइडिया देता हूँ, आप उसको थोड़ा सा आइडिया आपको होना चाहिए तो उसको अंडरस्टैंड करो। देखो कैसे, देखो कॉमन, कॉमन मैं पहले बनाता हूँ कॉमन बेस कॉन्फ़िगरेशन, जो हमने अभी तक बनाई थी वो कॉमन बेस ही थी, कॉमन बेस कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है। अभी कॉन्फ़िगरेशन लिख देता हूँ, कॉन्फ़िगरेशन, कॉमन बेस कॉन्फ़िगरेशन। जब मैं कॉमन बेस कॉन्फ़िगरेशन इसको, इसको रिप्रेजेंट पता किससे करते हैं? कॉमन बेस कॉन्फ़िगरेशन को हम रिप्रेजेंट करते हैं सी बी कॉन्फ़िगरेशन हो गई आपकी, सी बी कॉमन बेस, ठीक है। अब बनेगा कैसा कॉमन बेस वो देखो जरा, कॉमन बेस जब बनाएँगे तो कैसे बनाएँगे उसको देखते हैं। कॉमन बेस को देखेंगे, ठीक है। ये आ गया आपका बेस, आपको सब मालूम है, कोई भी एनपीएन ट्रांजिस्टर ले लेते हैं हम, एनपीएन बना दिया मैंने, आपको समझ भी आ गया, ठीक है। एनपीएन कैसे पता चला एरो को देख के, एमीटर कैसे पता चला एरो को देख के, एरो की डायरेक्शन को देख के पता चला ये एनपीएन है, ठीक है, वो बना दिया। फिर इधर हम छोटा सा लिख भी देना चाहिए साथ में क्या कि ये आपका एन है, ये एन है, ये आपका एन है, ये आपका पी है, ठीक है। और मेरे को आपको मालूम है आपको क्या करना पड़ता है इसको, इसको जब आपने करना है तो इसको फॉरवर्ड बायस करना है, तो फॉरवर्ड बायस करने के लिए देखो फॉरवर्ड बायस हो गया, ये रिवर्स बायस करना है, ये लो, ये आपने पहले भी बनाया था इसलिए आपको कोई मुश्किल नहीं आनी चाहिए इसको समझने में। ये आपका बन गया कॉमन, कॉमन बेस कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है। ये आपकी कॉमन बेस कॉन्फ़िगरेशन बनी जहां पे आपने बेस को कॉमन रखा। आप देख सकते हो आपका इनपुट पोर्ट कौन सा बना, ये वाला, ये आपका इनपुट है, ये आपका आउटपुट है, ठीक है, ये आपका आउटपुट है। तो ये आपका बन गया, अ, कौन सा इनपुट किसके साथ बना, ई और बी के साथ। ई, ये ई है, ये सी है, ये बी है, ये भी मालूम है आपको बेस वाला, ठीक है। ई बी के साथ आपको क्या बना इनपुट, और सी बी के साथ क्या बना आउटपुट। बी आपका कॉमन आया दोनों जगह, इसलिए इसको हम बोलते हैं कॉमन बेस कॉन्फ़िगरेशन। नेक्स्ट आ गया आपका कॉमन एमीटर कॉन्फ़िगरेशन।
कॉमन एमीटर देखो कैसे बनाएँगे हम। कॉमन एमीटर में इस तरह से, एमीटर को कॉमन रखना है ना आपने, तो इसलिए आप क्या करोगे, ये आ गया आपका, ये आ गया आपका बेस, कलेक्टर, एक मिनट, कलेक्टर, अमीटर, अमीटर, ठीक है, एमीटर नहीं बोलना, एमीटर, ठीक है। फिर ये आपका, आपको सामने नजर आ रहा है, ये ई है, ये आपका सी है, ये आपका बी है। एक और बात साथ साथ में लिख देनी चाहिए आपको क्लैरिटी के लिए, क्या ये आपका, ये आपका एन है, ये आपका एन है, ये आपका पी है, है ना। अब आपने एमीटर, ये बेस वाले को क्या करना है, फॉरवर्ड बायस, तो फॉरवर्ड बायस करना है तो लिखो भाई इसको फॉरवर्ड बायस कैसे करेंगे, ठीक है। इसको फॉरवर्ड बायस करने के लिए क्या करेंगे देखना है, ठीक है। यहाँ से आप ऐसा आ गया, फिर इसको क्या करना है फॉरवर्ड ना, तो ये पी है तो यानी कि आपको क्या लगानी पड़ेगी, बैटरी, ये आ गई यहाँ से फॉरवर्ड बायस, आपको समझ आ रहा है, ये हो गया फॉरवर्ड बायस, ठीक है। फिर दूसरी साइड यहाँ क्या करेंगे, रिवर्स बायस, रिवर्स बायस, ये देखो आपको ये नज़र आना चाहिए कि किस तरह से कर रहे हैं, ठीक है। आपको समझ आना, ये रट्टा नहीं मारना है हमने, हमने याद रख लेना है कि किस तरह से हम किसको फॉरवर्ड बायस करते हैं और किसको रिवर्स बायस करते हैं। This is the interesting thing. इसको यहाँ ज्वाइन करो। फिर, फिर तीसरी कौन सी कॉन्फ़िगरेशन है, कॉमन कलेक्टर। तो कॉमन कलेक्टर इस तरह से आप खुद भी ट्राई कर सकते हो, आप कॉमन कलेक्टर को ट्राई करो। फिर हम कॉमन, फिर आपको ये भी बता देता हूँ कि आपके सिलेबस में सिर्फ कॉमन, कॉमन एमीटर है, कॉमन बाकी नहीं, कॉमन बेस भी नहीं है और कॉमन कलेक्टर भी नहीं है। हमने सिर्फ कॉमन एमीटर से ही सब कुछ करना है आगे, जो भी हम ट्रांजिस्टर के आगे इसका पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले हम करेक्टरिस्टिक्स पढ़ेंगे, फिर हम एम्पलीफायर पढ़ेंगे, फिर हम स्विच पढ़ेंगे, फिर हम ऑसिलेटर पढ़ेंगे। तो ये सब अभी ट्रांजिस्टर के अंदर हमने पढ़ना है, फिर जाके हमारा ट्रांजिस्टर कंप्लीट होता है। लेकिन वो सब चीज़ें जो हमने आगे पढ़नी है वो कॉमन एमीटर के साथ पढ़नी है।
ये देखो कॉमन कलेक्टर के लिए क्या करेंगे? कॉमन कलेक्टर कॉन्फ़िगरेशन के लिए पहले से कलेक्टर हमने नीचे रख दिया, ठीक है? कहीं पे भी रख सकते हो बट ऐसे जनरली हम इस तरह से रिप्रेजेंट करना पसंद करते हैं। यहाँ एमीटर को नीचे रखा था, यहाँ बेस को नीचे रखा था, ठीक है? यहाँ पे हमने कलेक्टर को नीचे रख दिया। अब आपको पता है ये एन पी एन ही ले रहा हूँ मैं हर जगह। तो ये बन गया आपका सी ये आ गया आपका ई, ये बी फाइन ये इस तरह से है। अब आपने फिर से इसको फॉरवर्ड बायस करना है, आपने इस बेस और कलेक्टर वाले को इसको फॉरवर्ड बायस करना है और दूसरे वाले को आपने रिवर्स बायस करना है। उसको ज़रा अच्छे से देखोगे, पहले देखने से पहले आप एक और काम इसके साथ ही कर लो। किसको? इसको लिख दो क्या? ये आपका एन है, N N P forward bias करें, देखो फॉरवर्ड बायस कर दिया, हो गया फॉरवर्ड बायस। अब इधर से आपने कलेक्टर को क्या करने की कोशिश करनी है, रिवर्स बायस, ठीक है, रिवर्स बायस। तो कलेक्टर को जब आप रिवर्स बायस करने की कोशिश करोगे तो एक बार ही खास ध्यान रखना है इस बात का। देखो ये नेगेटिव इधर कनेक्टेड है ना इस कलेक्टर के साथ, अब आपने इसको इस तरह से कनेक्ट करना है, आप देखना जरा ध्यान से, इस तरह से कनेक्ट करेंगे कि यहाँ पे ये ऐसा बने। देखो ये आपकी कॉन्फ़िगरेशन बनेगी कॉमन कलेक्टर। कॉमन कलेक्टर में एक कंफ्यूजन आपको हो सकती है। देखो हमने इस बेस, इस वाले को क्या करना था, फॉरवर्ड बायस। तो फॉरवर्ड बायस करने के लिए हमने क्या किया, इसको यहाँ से पॉजिटिव टर्मिनल के साथ कनेक्ट किया, इसको नेगेटिव के साथ कनेक्ट किया, ये कुछ पोटेंशियल पे है, ठीक है, फाइन। अब हमने क्या किया, इस वाले को आपने रिवर्स बायस करना है, तो रिवर्स बायस करने के लिए क्या करना पड़ेगा, इसको फॉरवर्ड बायस किया इसकी हेल्प से, कॉमन इसको लेके, तो उसके लिए मैंने क्या किया, उसके लिए, उसके लिए हमने, उसके लिए हमने इसको जो है ना, इसको बैटरी छोटी लगाई है यहाँ, ये फॉरवर्ड बायस हो गया इसके साथ, मतलब इसके कंपैरिजन में ये। अब यहाँ से हमने इसको किसके साथ कनेक्ट कर दिया, एक बड़ी बैटरी के साथ, सो that कि ये क्या रहे, रिवर्स बायस। तो ये बड़ी बैटरी है इसके कंपैरिजन में, इसलिए कलेक्टर एमीटर वाला जंक्शन जो आया, यहाँ से कलेक्टर जो है वो फॉरवर्ड बायस है, लेकिन वो जो है वो रिवर्स बायस है। आप बड़े अच्छे से इस चीज़ को देख सकते हो। कलेक्टर को पॉजिटिव के साथ ही कनेक्ट करना था, ठीक है, यहाँ पे इसको भी हमने पॉजिटिव के साथ ही कनेक्ट करना था, लेकिन, लेकिन अल्टीमेटली ये नेगेटिव के साथ भी कनेक्टेड है, लेकिन ये बैटरी बड़ी होने की वजह से अल्टीमेटली ये क्या रहेगा, रिवर्स बायस। तो ये बैटरी बड़ी होने का यहाँ पे इसका सिग्निफिकेंस भी नजर आता है। आपके सिलेबस में ये नहीं है, मैं आपको पहले ही बता देता हूँ, आपके सिलेबस में ये नहीं है, ये है और ये भी नहीं है, लेकिन जस्ट एक कॉन्फ़िगरेशन समझाने के लिए और एक रिवीजन कराने के लिए कि किसको हम फॉरवर्ड बायस और रिवर्स बायस करते हैं, इसके लिए मैंने आपको ये सारी कहानी बताई। अब आप देख सकते हो इसके आगे कि हम इसके आगे जब हम जो भी चीज़ें पढ़ने वाले हैं वो सिर्फ मैंने क्या बोला, कॉमन एमीटर कॉन्फ़िगरेशन के साथ पढ़ने वाले हैं। इसकी बैटरीज का आपको अच्छे से पता होना चाहिए। इवन मैं एनपीएन के लिए ही करने वाला हूँ, लेकिन आपको पीएनपी के लिए भी ये सब चीज़ें अच्छे से आनी चाहिए। Thank you very much.